नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Jagdev Komarya और हमारे इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों को मैं लेकर जाने वाला हूं बालोद के कपिलेश्वर मंदिर, जो कि दोस्तों बहुत ही प्राचीन है और बालोद जिला में बहुत ही फेमस मंदिर है। दोस्तों इस मंदिर में शिवलिंग स्थापना किया गया है जो कि बहुत ही प्राचीन है और छोटे बड़े ऐसे बहुत सारे उसी मंदिर के परिसर में प्राचीन मंदिर बने हुए हैं जो कि काफ़ी देखने लायक है और यहाँ के आसपास के क्षेत्र के आकर्षण का केंद्र बना हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों मैं अभी जा रहा हूँ कपिलेश्वर मंदिर और अगर आप आना चाहते हैं, कपिलेश्वर मंदिर जाना चाहते हैं तो सिंपल से टाइप कीजिए गूगल मैप पे कपिलेश्वर मंदिर बालोद करके, तो आपको डायरेक्ट लोकेशन पे वहाँ पर ले जाएगा। दोस्तों किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं है, दो हज़ार बीस में नया टेक्नोलॉजी है, आप लोग इसका बिल्कुल उपयोग कीजिए। तो अभी दोस्तों मैं बाज़ार चौक लगभग पहुंचने वाला हूं और दोस्तों मैं वहां मंदिर पे पहली बार गया तो मुझे बहुत कुछ जानकारी वहां पर मिली, जैसे कि पुरातत्व विभाग के बहुत सारे नियम होते हैं, कानून होते हैं, उनको फॉलो करना होता है। जैसे कि दोस्तों मैं बता दूं कि अगर आप प्राचीन मंदिर देखने के लिए जाते हैं तो वहाँ का जो मूर्ति वगैरह रहता है उनको नुकसान नहीं पहुँचाना है। दोस्तों प्राचीन मंदिर को अगर कोई नुकसान पहुंचाता है तो उसे एक साल की सज़ा हो सकती है या एक लाख का जुर्माना या दोनों हो सकता है दोस्तों। तो उसमें ऐसा लिखा हुआ है नोटिस बोर्ड में, तो बिल्कुल अगर कहीं जाते हो तो आसपास देख लिया करो कि नोटिस बोर्ड में कुछ नोटिस वगैरह तो नहीं लिखा है। और दोस्तों प्राचीन मंदिर के आसपास मतलब सौ मीटर के दायरे में कोई भी भवन निर्माण का कार्य नहीं होगा। और उसमें ये भी लिखा है कि अगर प्राचीन मंदिर को मरम्मत की आवश्यकता पड़े तो पुरातत्व विभाग ही उसे मरम्मत का कार्य करवा सकता है दोस्तों, कोई अन्य संस्था उसे मरम्मत का कार्य नहीं करवा सकता। दोस्तों मैं कपिलेश्वर मंदिर पहली बार गया और मुझे इतना कुछ सीखने को मिला, इतना कुछ जानने को मिला कि मैं सोच नहीं सकता। सच कहते हैं लोग कि घूमने से भी बहुत कुछ ज्ञान मिल जाता है। तो घूमा करें दोस्तों, सप्ताह में एक दिन या महीने में एक बार ज़रूर घूमने के लिए निकलिए अपने दोस्तों के साथ। यह है कपिलेश्वर मंदिर जाने का रास्ता और सीधा जाते हैं विनय टाकीज और लेफ्ट साइड जाएंगे हम लोग कपिलेश्वर मंदिर। तो ये बालोद के बीचों बीच है दोस्तों।
तो चलिए दोस्तों, हम लोग फाइनली पहुंच गए हैं कपिलेश्वर मंदिर बालोद, जो कि देख सकते हैं प्राचीन मंदिर सामने है। और ये है दोस्तों कपिलेश्वर मंदिर का प्रवेश द्वार और अभी हम लोग प्रवेश करेंगे अंदर। तो आप लोगों को आइट साइड का नज़ारा दिखा देता हूँ कैसा है यहाँ पे, और देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है। तो चलिए हम लोग अंदर जाते हैं। तो छोटा सा गेट है जो कि यहाँ से प्रवेश करते हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर राइट साइड आपको देखने को मिलेगा नोटिस बोर्ड, तो इसको पढ़कर ही अंदर जाएं, ठीक है। बहुत अच्छा है, इसका मैं फ़ोटो अपने इंस्टाग्राम में डाला हुआ है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा इंस्टाग्राम का आईडी का लिंक मिल जाएगा। और ये है दोस्तों, मैं अभी बाहर से दिखा रहा हूँ ना, अभी अंदर से नहीं दिखाया हूँ। ये बहुत ही अच्छा है, अभी शांत शांत है, इतना शांत है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और ये कुछ बाहर का नज़ारा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मिल जाएगा आपको गार्डन। अगर आप अपने बच्चे लोगों के साथ आते हैं तो यहाँ फुल टाइम पास हो जाएगा, मस्ती मजाक यहाँ सब चलेगा। जैसे कि देख सकते हैं बच्चे लोग भी आए हैं छोटे छोटे, और गार्डन का अच्छा ख्याल रखा जा रहा है। और मेरे सामने है दोस्तों सीधा तालाब, तो यहाँ पर आप स्नान भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं अपने पैर धोने के लिए जा रहा हूँ। तो पानी काफ़ी स्वच्छ लग रहा है और मछली भी है, मतलब थोड़ा सा ग्रीन है तो समझ आ जाता है कि इसमें मछली है। देखिए कितना शांत लग रहा है यहाँ पे। और आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ चारों तरफ इस तालाब का। देखिए बहुत ही अच्छा सौंदर्यीकरण इसे किया गया। और ये है दोस्तों कपिलेश्वर मंदिर, यही मेन वाला मंदिर है। तो यहाँ पर हाथ पैर धोए, उसके बाद ऊपर चलते हैं। दोस्तों हमारे सामने प्राचीन मंदिर दिखाई दे रहा है, उस पे माँ दुर्गा को स्थापित किया गया है और माता रानी आपकी मनोकामना पूर्ण करे। तो बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है। मैं नज़दीक से जाकर यहाँ पर फोटो कैप्चर करने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। दोस्तों हमारे सामने एक और प्राचीन मंदिर है, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं। दोस्तों ये मंदिर राम लक्ष्मण जानकी जी का मंदिर है। और इस मंदिर का एक खासियत बताऊं दोस्तों, प्राचीन मंदिर का, देखिए आप लोग देख सकते हैं प्राचीन मंदिर में पेंट नहीं किया जाता, जैसे कि नेचुरली यहाँ पर दिखाई दे रहा है, पेंट किसी भी प्राचीन मंदिर में पेंट नहीं किया जाता। तो मुझे ये बात अच्छा लगा और कुछ सीखने को मिला। तो चलिए आप मन ला मैं दर्शन करवाता हूँ राम लक्ष्मण और माता सीता के। और बहुत ही सुंदर यहाँ पर मूर्ति स्थापना है और आशीर्वाद भी ले लेथन।
और देख सकते हो यहाँ पर गणेश की मूर्ति को कैसे यहाँ पर डिजाइन किया गया है दोस्तों। और हम लोग ऊपर की ओर देखते हैं, देखिए ऊपर का जो होता है ना इसका गुंबद, ठीक है, उसका कैसा डिजाइन किया गया है, एक जाता टाइप से दिख रहा है, तो बहुत ही सुंदर है। और यहाँ पर कुछ भी सुधार का कार्य होता है वो सिर्फ पुरातत्व विभाग ही करता है दोस्तों। यहाँ के कोई आम या यहाँ के समिति कोई नहीं करता, सिर्फ पुरातत्व विभाग ही इसको कर सकता है। और देखिए ये पिलर को देखिए, पूरा पत्थर से बनाया गया है। और हमारे सामने एक और पिलर है और गजब की यहाँ पर नक्काशी किया गया है, तो मुझे अच्छा लग रहा है। और आप लोगों को कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके लाइक करके ज़रूर बताइए। और हमारे सामने और यहाँ पर मंदिर है, तो हम लोग यहाँ भी देखते हैं दोस्तों कैसा है, पूरा पत्थर से डिजाइन किया गया है, बेहतरीन। और इसमें भी कोई कलर पेंटिंग नहीं किया गया है, तो देख सकते हैं। और इस मंदिर पे स्थापना किया गया है दोस्तों जगन्नाथ भगवान का। देखिए जगन्नाथ यहाँ पर विराजमान है, जगन्नाथ भगवान। तो बहुत ही सुंदर नज़ारा है। और यहाँ पर छोटे बड़े बहुत सारे यहाँ पर मंदिर हैं। तो इस मंदिर में कौन से देवी देवता विराजमान हैं यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर विराजमान है माता सरस्वती, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। बहुत ही सुंदर यहाँ पर मूर्ति स्थापना किया गया है और सभी मूर्ति के प्रवेश द्वार में गणेश जी का चित्र अंकित किया गया है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए शंकर जी जो कि भोले भंडारी कैलाश पर्वत और ऊपर की ओर देख रहे हैं और नीम का पेड़ के छांव में ज़बरदस्त यहाँ पर मूर्ति बनाया गया है। और साइड में है नंदी महाराज और शिवलिंग भी है, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ले चलते हैं गणेश मंदिर। ये भी प्राचीन मूर्ति है और प्राचीन मंदिर है, देख सकते हैं बहुत ही सुंदर है दोस्तों। मूर्ति पूरा पत्थरों से बनाया गया है, इसलिए ये जगह बहुत ज़्यादा ही फेमस है। देख सकते हैं पत्थर से बनाया गया है। और आप लोगों को यहाँ से पूरे मंदिर का नज़ारा दिखाते हैं। देखिए एक दो तीन मंदिर हो गया और शंकर जी है यहाँ पे। और देखिए चार पाँच छः सात मंदिर तो यहीं पर है। और ये देखिए ये मंदिर को, और यहाँ आते हैं तो बैठने के लिए भी अच्छा व्यवस्था है। आप अपने फैमिली के साथ आ सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ आ सकते हैं। यहाँ पर बहुत ही अच्छा है दोस्तों, देख सकते हैं दोस्तों गजब का डिजाइनिंग है, ऐसा डिजाइनिंग मैं देखा ही नहीं है। देख सकते हैं बहुत ही पूरा पत्थरों से बनाया गया है। ये भी देखिए इस मंदिर का, पहले ज़माना में ईंटों से मंदिर नहीं बनाया जाता था दोस्तों, अभी तो ईंटों से बनाया जाता है, लेकिन देखिए यहाँ पर पूरा पत्थरों से बनाया गया है। देखिए ना कितना सुंदर है। और बारिश के कारण इसको थोड़ा थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक काला काला सा काई टाइप से यहाँ पर हो गया है, लेकिन फिर भी आप यहाँ पर आओगे तो स्पेशल बारीकी से देखना, बहुत ही अच्छा डिजाइन किया गया है इस मंदिर को, अंदर से भी और बाहर से भी।
अब हम जा रहे हैं दोस्तों कपिलेश्वर मंदिर की तरफ, ठीक है, जो कि मेन मंदिर है, इसी के लिए जाना जाता है कपिलेश्वर मंदिर और ये जगह। और यहाँ पर भी प्राचीन मूर्तियाँ भी रखी गई हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। एक कब बना, चौदह और पंद्रहवीं शताब्दी में बना है ऐसा करके आ, उसमें लिखा हुआ है, ठीक है मंदिर। तो वहीं से भी इसे भी खोद कर निकाला गया है और प्रदर्शन के लिए यहाँ पर रखा गया है। तो बहुत ही अच्छा दोस्तों, अगर आपके बच्चे लोग आते हैं तो कुछ सीखने को मिलेगा कि हाँ हमारे पूर्वज ऐसे ऐसे काम करते थे, कुछ सीखने को में मिला है। जैसे कि हम लोग पिछले वीडियो में देखे हैं बूढ़ा देव तालाब वाला, ठीक है, तो अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो बिल्कुल देखिए, हमारे बालोद ज़िले में भी संग्रहालय स्थल है, तो वहाँ भी ऐसी ही कुछ मूर्तियाँ स्थापित है, लेकिन बहुत तादाद में है। अब वह घड़ी आ गया है दोस्तों जिसका आप लोग इंतज़ार कर रहे थे, कपिलेश्वर मंदिर का। तो देख सकते हैं ये कपिलेश्वर मंदिर है और उसके अंदर बनाया गया है शिवलिंग, जो कि कपिलेश्वर के नाम से जाना जाता है, कपिलेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है। तो चलिए दोस्तों अंदर प्रवेश करते हैं, देखते हैं। ये है प्राचीन शिव मंदिर, जो कि कपिलेश्वर के नाम से जाना जाता है, कपिलेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है दोस्तों। और देखिए ऊपर का नज़ारा कुछ इस तरह से है, बहुत ही सुंदर है। अंदर का नज़ारा कुछ इस तरह से है और बाहर का नज़ारा आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। देखिए बाहर का नज़ारा कुछ ऐसा है, बहुत ही अभी भी टिका हुआ है प्राचीन मंदिर होने के बावजूद देखिए। और दोस्तों ये है राइट साइड में गणेश जी की मूर्ति स्थापित किया गया है, ये भी प्राचीन मूर्ति है और पूरी तरह से पत्थर से बनाया गया है। और ऊपर का नज़ारा कुछ इस तरह से है कपिलेश्वर मंदिर का।
दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इस मंदिर को बहुत ही खूबसूरत ढंग से डिजाइन किया गया है। और दोस्तों मैं बता दूं इस मंदिर को पूरी तरह से पत्थरों से बनाया गया है और बहुत ही खूबसूरत मंदिर है दोस्तों। जैसे कि आप लोग ऊपर का नज़ारा देख रहे हैं, बहुत खूबसूरत डिजाइन किया गया है। तो दोस्तों आप लोगों को मैं लेफ्ट साइड का भी आ, जो कैसा दिखता है मंदिर उसको मैं दिखा देता हूँ नीचे से लेकर ऊपर तक। तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं ऊपर बहुत ही सुंदर डिजाइन किया गया है। अगर आप यहाँ पर आते हैं तो आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों।
दोस्तों मंदिर में पूजा पाठ करने के बाद आप यहाँ के गार्डन में आ सकते हैं घूमने के लिए। तो बहुत ही सुंदर गार्डन है दोस्तों यहाँ का। आप लोगों को यहाँ पे विभिन्न प्रकार के फूल, पेड़ पौधे यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो बहुत ही सुंदर दोस्तों। अभी मैं इस गार्डन का एक चक्कर लगाने वाला हूँ। और दोस्तों यहाँ पर बच्चे लोगों के लिए मनोरंजन का पूरा साधन व्यवस्था किया गया है मंदिर समिति द्वारा। और आप लोग देख सकते हैं एक छोटा सा तालाब है और कितना शांत पानी है और आसपास का माहौल भी कितना शांत है, बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये
है बच्चों लोगों के लिए बनाया गया झूला और यहाँ पर खिसल पट्टी है, बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों। और यहाँ पर गार्डन का भी अभी काम चल रहा है, इसमें कटिंग का कार्य चल रहा है, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों। और आप कब आना चाहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और कुछ मुझे कमेंट लाइक ज़रूर किया करें दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगता है। दोस्तों कपिलेश्वर मंदिर विनय टाकीज के जस्ट पीछे में ही है। दोस्त बहुत बार आ चुका हूँ विनय टाकीज, लेकिन कपिलेश्वर मंदिर के बारे में सुना ज़रूर था, लेकिन यहाँ पर आकर देखा नहीं था। तो इस साल मैं फाइनली आ चुका हूँ और बहुत ही अच्छा दोस्तों। और मेरे युवा साथी और भाइयों से निवेदन है कि एक बार ज़रूर आइए, ये बहुत अच्छा देखने लायक जगह है दोस्तों। और हमारे प्राचीन पुरातत्व के बारे में भी यहाँ पे जानने को मिलता है दोस्तों, तो बिल्कुल आइए। बहुत कम लोग जानते हैं और जानते हैं फिर भी आते नहीं हैं, तो एक बार इस वीडियो को देखिए और ज़रूर आइए। दोस्तों आप लोगों को यहाँ का गार्डन कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों हम लोग दूर से देखते हैं यहाँ से कपिलेश्वर मंदिर को, तो बहुत ही सुंदर लग रहा है। देखिए मैं जूम करके दिखा दे रहा हूँ, बहुत ही सुंदर लग रहा है दोस्तों। आप लोगों को कैसा लग रहा है मुझे लाइक करके बता सकते हैं। और आप लोग यहाँ पर आ चुके हैं या आना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं दोस्तों। और अगर आ चुके हैं तो मुझे ज़रूर बिल्कुल कमेंट कीजिए, हाँ कैसा जगह है यहाँ का, ठीक है। दोस्तों मैं एक प्राचीन कपिलेश्वर मंदिर को अलग-अलग एरिया से दिखाने की भरपूर कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लग रहा है आपको मुझे कमेंट करके बताना होगा, और अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच, अपने फैमिली के बीच व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर कीजिए दोस्तों, ताकि उन लोगों को भी पता चले कि ये जगह बहुत बेस्ट है दोस्तों देखने के लिए और घूमने के लिए भी आप लोग यहाँ पर आ सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो का कौन सा पार्ट आपको बहुत ही अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों अगर मेरे लिए कुछ सुझाव है तो बिल्कुल कमेंट में लिखिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा और अपने आप को कुछ इम्प्रूव करने की ज़रूर कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय सेवा, जय छत्तीसगढ़।